हे फैमिली, मैं भावी आप सभी का अपने ही चैनल bhaweeyash में बहुत बहुत स्वागत है। मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आप लोगों के लिए बिल्कुल न्यू video के साथ। कैसे हो आप लोग? I hope सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो सो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आप लोग बरसात के मौसम में अगर आपके फेस में काफी ज्यादा चिपचिपापन आता है या काफी ज्यादा पसीना आता है, इस वजह से आपके फेस में काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है, जैसे पिंपल्स का हो जाना या रिंकल्स का हो जाना या काफी ज्यादा और भी परेशानियां आ जाते हैं। तो मैं आप लोगों को एक बेहतरीन फेस पैक बताने वाली हूँ जिससे कि आप लोग चिपचिपाहट पसीने से बच पाए। तो आप लोग बरसात के टाइम में जितना हो पाए उतना multani mitti का इस्तेमाल करें। multani mitti और गुलाब जल का इस्तेमाल करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके फेस में बिल्कुल चिपचिपाहट नहीं रहेगी, पसीना नहीं रहेगा। कैसे इस फेस पैक को बनाना है, कैसे इसे यूज करना है, सब कुछ मैं आप लोगों को video में आगे बताते चलूंगी। उसके लिए आप लोगों को video पूरी देखनी पड़ेगी तो ही आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। काफी ज्यादा इसके फायदे हैं इसे यूज करने के। कितने दिन आपको यूज करना है, आप इसे हफ्ते में दो बार यूज करें। इसका रिजल्ट आप लोगों को इतना अच्छा मिलेगा ना, आप देखते रह जाओगे, आपके होश उड़ जाएंगे कि इतना अच्छा रिजल्ट आप लोगों को मिलेगा इसका। तो इसे एक बार जरूर ट्राई करें बरसात के मौसम में। आजकल बरसात का मौसम चल रहा है, काफी ज्यादा दिक्कत है हर किसी को होती है। फेस अपनी त्वचा की हमें केयर करनी चाहिए। काफी ज्यादा प्रॉब्लम हमें बरसात के मौसम में होती है अपने फेस से, तो इसलिए आप लोग इस चीज का इस्तेमाल जरूर करें। और अगर हो सके तो मॉर्निंग रूटीन में आप लोग टोनर, एलोवेरा जेल, गुलाब जल का इस्तेमाल करें। मैंने आप लोगों को पिछली video में भी बताया था, सेम वही बता रही हूँ कि कैसे आप लोगों को मॉर्निंग रूटीन में क्या यूज करना चाहिए जिससे कि आप लोग अपनी त्वचा की जिससे कि आप अपनी त्वचा की केयर कर पाए बरसात के मौसम में। तो आइए देख लेते हैं क्या सब कुछ। अगर video पसंद आ रही हो तो लाइक कर देना, फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो ज्यादा बातें ना करते हुए video को स्टार्ट करते हैं, आइए देख लेते हैं।
सो फ्रेंड, इस फेस पैक को तैयार करने के लिए कैसे इसे तैयार करना है मैं आप लोगों को बताते चलूँ। सबसे पहले हमें क्या करना है, गुलाब जल, लेमन का जूस और multani mitti, तीन चीज़ हमें ले लेनी है। जब आपने तीन चीज़ ले ली, आगे आप लोगों को क्या करना है वो मैं आप लोगों को बताते चलती हूँ। सबसे पहले हमें करना क्या है, एक खाली बाउल लेना है। अगर आप लोगों ने खाली बाउल ले लिया है, उसके बाद आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को यहाँ पे दो चम्मच, हाँ जी दो चम्मच आप लोगों को भर के multani mitti एक खाली बाउल में ऐड करना है। आप लोग देख रहे होंगे एक खाली बाउल लेना है, उसमें दो चम्मच भर के multani mitti ऐड करनी है सबसे पहले। ठीक, जैसे आप लोगों ने कर लिया, उसके बाद आगे आप लोगों को क्या करना है मैं आप लोगों को बताते चलूँ। आप लोगों को लेमन का जूस लेना है, एक चम्मच भर के नहीं लेना है, बल्कि थोड़ी क्वांटिटी में लेना है, मतलब थोड़ा सा ही लेना है। ये देख लो, इतनी ले, इतना ही लेना है आप लोगों को, ज़्यादा नहीं लेना है।
अगर आपके फेस को लेमन का जूस सूट करता हो तो ही आप लोगों को लेना है, अगर नहीं करता है तो आप लोगों को स्किप कर देना है। लेमन का जूस हमारे फेस के लिए, हमारी त्वचा के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि हमारी त्वचा को ये अंदर से सफाई करता है, हमारी त्वचा में एक चमक लेके आता है, दाग धब्बों, झाइयों, इन सब चीज़ों को रिमूव करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। साथ ही साथ अगर आपका फेस बहुत ज़्यादा हार्ड है, आपकी त्वचा बहुत ज़्यादा हार्ड है, तो इसे सॉफ्ट बनाने में ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उसके बाद आपको गुलाब जल की क्वांटिटी उतनी करनी है जितना ये पेस्ट अच्छे से तैयार हो जाए। पेस्ट को ना ज़्यादा गाढ़ा करना है, ना ज़्यादा पतला करना है। इस तरीके से आप गुलाब जल धीरे धीरे इसमें ऐड करते रहें और इसे मिक्स करते रहें। इससे क्या होगा कि आपका पेस्ट एकदम अच्छे से तैयार होगा, क्योंकि ये ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होगा, ज़्यादा पतला भी नहीं होगा। तो उसी हिसाब से आप इस इसमें गुलाब जल ऐड करते रहें और धीरे धीरे इसे एक चम्मच से हिलाते रहें और इसका पेस्ट आप लोग तैयार करते रहें। इसमें गांठ बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, एक बहुत ज़्यादा स्मूथली आप लोगों को बनाना है। कुछ इस तरीके से आप लोग देख रहे होंगे, multani mitti बरसात के टाइम में हमारी त्वचा के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि बरसात के टाइम पे हमारे फेस पसीना, चिपचिपाहट, इन सब कारण की वजह से हमारे फेस में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। जैसे कि दाग धब्बे हो जाते हैं, झाइयाँ, पिंपल, सबसे ज़्यादा पिंपल हो जाते हैं, या रेडनेस दिखने को मिलती है, या हमारे फेस पे खुजली होती है। तो अगर आप लोगों ने इस फेस पैक को लगा लिया अपने फेस पे तो ये सारी प्रॉब्लम आपके बरसात के मौसम में नहीं होंगे। ज़्यादातर ये प्रॉब्लम बरसात के मौसम में ही हमें देखने को मिलती है। तो इस तरीके से आप लोगों को ऐसी पेस्ट तैयार कर लेना जिसकी मैंने किया, आप लोग देख सकते हो इतना स्मूथली दिख रहा है, इतना बेस्ट लग रहा है। तो आप लोगों को भी सेम ऐसी चीज़ को तैयार कर लेना है। तो जैसे आप लोगों ने इसे तैयार कर लिया, उसके बाद बारी आती है फेस पे अप्लाई करने की। तो मैं आप लोगों को बताते चलूँ, इसे फेस पे अप्लाई करने से पहले आप लोग फेस को अच्छे से वॉश कर लें। आपके फेस पे मेकअप वगैरह कुछ भी नहीं होना चाहिए, ना क्रीम कुछ नहीं होना चाहिए। आप नॉर्मल पानी से फेस को अच्छे से वॉश कर वॉश कर लें। उसके बाद इसे इस तरीके से अपने फेस पे अप्लाई करना है। फिंगर की हेल्प से धीरे धीरे आप लोग इसे पूरे फेस पे लगा लेना है। आप लोग देख सकते थे कि मेरे फेस पे कुछ भी नहीं है, मैंने सिर्फ थोड़ा सा लिप बाम लगा रखा है, क्योंकि मैं मॉर्निंग में आप लोगों लिप्स को जब आप फेस को वॉश करते हो ना, लिप्स को ऐसे ही मत छोड़ा करो, थोड़ा सा लिप बाम अपने फेस पे लगा लिया करो। इससे क्या होता है ना, लिप्स हमेशा हमारे सॉफ्ट रहते हैं। तो इस तरीके से मैं पूरे फेस पे इस फेस पैक को लगा लूँगी। इस तरीके से आप लोगों को भी सेम लगा लेना है, धीरे धीरे लगा लेना है। जैसे आप लोगों को, आप लोग आप लोग चाहो तो पंद्रह मिनट तक या चाहो तो बीस मिनट तक इसे अपने फेस पे अप्लाई करके छोड़ सक छोड़ सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप लोग एक बेस्ट तरीका बेस्ट तरीका मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। क्या करना है, जैसे ही आपके फेस पे ड्राई हो जाए ना, थोड़ा मतलब ऐसे हो जाए फेस, मतलब चिपकना ज़्यादा है फेस पे, खींचता है त्वचा को। तो ऐसा आप लोगों को लगे तो आप लोग क्या करना है, हल्का सा आप गुलाब जल ले लें फेस पे और उससे धीरे धीरे लगाते रहें फेस पे, ठीक। तो इस तरीके से आप इसे पंद्रह मिनट तक अपने फेस पे रख सकते हैं, क्योंकि ये तुरंत सूख जाता है, दो से चार मिनट तक, दो से चार मिनट में सूख जाता है। तो अगर आप लोग चाहते हो रिजल्ट आप लोगों को अच्छा मिले, पंद्रह मिनट तक इसे अपने फेस पे रखना है, क्योंकि पंद्रह मिनट से पहले आपके फेस में ड्राई हो जाए तो जो जो मैंने बताया फेस पैक आप वो क्या बोलते हैं, सॉरी, जो मैंने आप लोगों को बताया कि गुलाब जल आप लोगों को लगा लेना है, तो सेम आप लोगों को वैसे ही कर लेना है। अगर आप लोगों ने इसे पंद्रह मिनट तक अपने फेस पे रख लिया ना, कसम से बता रही हूँ, इसका रिजल्ट आप लोगों को बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं इस फेस पैक को यूज करने के। बरसात के मौसम में आप लोग इसे ट्राई कर सकते हैं। आजकल बरसात का ही मौसम चल रहा है, इसलिए मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाई ताकि बरसात के मौसम में हम अपनी त्वचा की अच्छे से केयर कर पाएँ। आप इस फेस पैक को हफ्ते में दो बार यूज़ कर सकते हैं या चाहो तो तीन बार भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे फेस अच्छे से ड्राई हो जाए, सूख जाए, नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना। उसके बाद फेस पे थोड़ा सा गुलाब जल या एलोवेरा जल या कोई कुछ भी आप लगा सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, सब कुछ मैंने आप लोगों को डिटेल में बता दिया है कैसे आप लोगों को इस फेस पैक को यूज करना है, कितने दिन इसे यूज करना है, क्या इसके फायदे हैं, वो मैंने आप लोगों को बता ही दिए हैं। तो आप लोग इसे एक बार जरूर ट्राई करें, रिजल्ट इसका आप लोगों को बहुत ही अच्छा मिलेगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप लोग देख पाए। आज के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ अपने अच्छे से न्यू वीडियो के साथ। Thank you so much, bye bye, lots of love, bye bye.